दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा नाइट्रोजन और Normal Air के बारे में और ये भी बताऊंगा कि कौन सी अच्छी रहेगी आपके tyre के लिए। दोस्तों, जो कंप्रेस्ड एयर आप अपने tyre में डलाते हैं उसमें लगभग 78% नाइट्रोजन, 21% ऑक्सीजन और 1% वाटर वेपर और अदर गैसेस होती हैं। जबकि जो नाइट्रोजन आप अपने tyre में डलाते हैं उसमें लगभग 95% से लेके 99% तक प्योर नाइट्रोजन होती है। दोस्तों, अगर आप अपनी गाड़ी के tyre में नाइट्रोजन डलाते हैं तो सबसे पहला बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि आपकी गाड़ी के tyre का प्रेशर लंबे समय तक सेम रहने वाला है और आपको बार-बार नाइट्रोजन डलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि नाइट्रोजन के मॉलिक्यूल बड़े होते हैं जिससे नाइट्रोजन ईजिली लीक नहीं होती। जबकि कंप्रेस्ड एयर में वाटर वेपर और अदर गैसेस भी होती हैं जिनका मॉलिक्यूल छोटा होता है, जिससे वो ईजिली लीक हो जाती हैं, जिससे tyre का प्रेशर समय के साथ धीरे-धीरे कम होता जाता है। इसलिए आपको Normal Air बार-बार डलानी पड़ती है। दोस्तों, अगर आप अपनी गाड़ी के tyre में नाइट्रोजन डलवाते हैं तो इससे आपको दूसरा बेनिफिट ये मिलेगा कि इससे आपके tyre की लाइफ बढ़ती है, क्योंकि नाइट्रोजन जो है वो tyre को ठंडा रखती है, क्योंकि नाइट्रोजन जल्दी हीट एब्जॉर्ब नहीं करती, जिससे tyre का टेम्परेचर और प्रेशर सेम रहता है, जिससे tyre की लाइफ बढ़ती है। जबकि Normal Air में वाटर वेपर और ऑक्सीजन होता है जो कि जल्दी हीट एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसके कारण tyre का टेम्परेचर और प्रेशर चेंज होता रहता है, जिससे tyre की लाइफ कम होती है। दोस्तों, अगर आप नाइट्रोजन डलवाते हैं तो आपको तीसरा बेनिफिट मिलेगा सेफ्टी, क्योंकि गर्मियों के दिनों में हाई स्पीड पर गाड़ी चलाने पर tyre बहुत जल्दी गर्म हो जाते हैं, जिससे उनके फूटने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। पर अगर आप अपनी गाड़ी में नाइट्रोजन डलवाते हैं तो आपको ये बेनिफिट मिलेगा कि नाइट्रोजन जो है tyre को ठंडा रखती है, जिससे tyre फूटने की संभावनाएं कम हो जाती हैं। अब बात करते हैं Normal Air की। अगर आप Normal Air डलवाते हैं तो आपको पहला बेनिफिट ये मिलेगा कि Normal Air मार्केट में ईजिली अवेलेबल है, ये आपको सब जगह मिल जाएगी, जबकि नाइट्रोजन ईजिली अवेलेबल नहीं है। बड़ी सिटी को छोड़ के बाकी सब जगह नाइट्रोजन ईजिली नहीं मिलती है। दोस्तों, Normal Air डलाने का आपको दूसरा बेनिफिट ये मिलेगा कि Normal Air जो है वो सस्ती है, आपको Normal Air डलाने के लिए ज़्यादा पे नहीं करना पड़ेगा। जबकि अगर आप अपनी गाड़ी में नाइट्रोजन डलवाते हैं तो आपको लगभग 5 गुना ज़्यादा पे करना पड़ सकता है नाइट्रोजन के लिए। तो दोस्तों, आप नाइट्रोजन और Normal Air दोनों डलवा सकते हैं अपनी सुविधा के हिसाब से, पर अगर आप नाइट्रोजन के लिए ज़्यादा पे कर सकते हैं तो आपको नाइट्रोजन ही डलवाना चाहिए, क्योंकि इससे tyre की लाइफ बढ़ती है। Thank you friends, thanks for watching, please like and subscribe.